जय गोपाल। आज एक ज्वलंत विषय आप सभी के सामने लेके आया हूँ। एक नस्ल है गौर गाय, जो सबसे ताकतवर नस्ल है गायों के अंदर। उसके बारे में आप में से अधिकतर लोगों ने सुना भी नहीं होगा और आपको पता होगा कि बिहार और गोवा जैसे राज्यों का स्टेट एनिमल है गौर गाय। आज गौर गाय जैसी कई नस्लें विलुप्ति की कगार पर है और कई सैकड़ों नस्लें तो विलुप्त हो चुकी है। तो एक सीरीज आप दोस्तों तक मैं पहुंचा रहा हूं जिसमें इन विलुप्त हो चुकी नस्लों के बारे में धीरे-धीरे एक-एक गाय के बारे में आपको बताता रहूंगा। आज दोस्तों मैं आपका भारत राजपुरोहित आपको बताता हूं गौर गाय के बारे में। गौर गाय भारत के दक्षिणी क्षेत्र के अंदर पाई जाने वाली एक नस्ल है। इसके अलावा दक्षिणी भाग जो एशिया का है, दक्षिणी पूर्वी, उसी भाग के अंदर भी ये नस्ल पाई जाती है। दोस्तों श्रीलंका और बांग्लादेश, बांग्लादेश जैसे देशों से तो ये नस्ल बिल्कुल ख़त्म ही हो चुकी है। और विलुप्ति की कगार की बात करें तो 2016 की गणना में इनकी संख्या सिर्फ 20,000 रह चुकी है और पिछले 10 वर्षों में तो इनकी जनसंख्या में 70% तक की कमी आ चुकी है। इसकी जो बॉडी स्ट्रक्चर देखें तो 6 फुट की लंबी गाय होती है और 1000 से 2000 किलो इस गाय का वजन होता है और बहुत ही ताकतवर होती है। एक समूह के अंदर रहती है, अधिकतर जंगलों के अंदर रहती है। कोडैकनाल के जंगलों में ये पाई जाती है और एक समूह के साथ में 10 से 12 के समूह के साथ में रहती है। इसकी जो फीमेल, अ, गोमाता है उसको तो गोमाता को तो पाला जा सकता है, पर इसके जो नंदी है वो बहुत एग्रेसिव होते हैं, उनको पालना संभव होता नहीं है, तो इसलिए खेतीबाड़ी में इनका उपयोग होता नहीं है। दोस्तों कुछ क्षेत्रों में इसको पाला भी जाता है और अधिकतर ये जंगलों में ही पाई जाती है। सबसे ताकतवर नस्ल है गायों की, सबसे बड़ी, सबसे विशाल, जिसके बारे में हमें पता ही नहीं दोस्तों। तो आप सभी तक इस गौर गाय के बारे में आज बात पहुंचाने के लिए बात शुरू की है। भगवान महावीर सेंचुरी जो साउथ के अंदर तम... दोस्तों इस नस्ल को कोयल और मिथुन के नाम से भी जाना जाता है और कई क्षेत्रों में इसका पालन भी होता है। अधिकतर इस गाय का शिकार करना बड़ा मुश्किल है और जो जंगली नस्ल है उसमें सबसे बड़ी साइज़ की यह गाय है। दोस्तों इसका शिकार लेपर्ड, टाइगर या क्रोकोडाइल ऐसे ही बड़े जीव ही कर पाते हैं। अधिकतर ये ग्रुप के अंदर अपने शर्मीले स्वभाव के कारण छुपी हुई रहती है। इनके अटैक के ऐसे मामले बड़े ही कम आते हैं। इसे Indian bison भी कहा जाता है। और दोस्तों ये जानकारी जब मुझे भी प्राप्त हुई कि बिहार और गोवा जैसे स्टेट का स्टेट एनिमल, अ, ये गौर गाय है, तो कितनी महत्वपूर्ण नस्ल ये रही होगी। तो इस नस्ल के बारे में एक ब्रीफ जानकारी आप तक आज पहुंचाने के लिए ये वीडियो बनाया दोस्तों। आगे और भी इंडियन नस्लों के बारे में, भारतीय नस्लों के बारे में आप तक जानकारी पहुंचाता रहूँगा, क्योंकि दोस्तों आपकी और हमारी जिम्मेदारी है कि इन विलुप्त होती नस्लों के बारे में जानकारी भी पहुंचे और ये कैसे बचे, इसके लिए एक मुहिम चले। इन सारी नस्लों को बचाना आपकी हमारी पूरी जिम्मेदारी होगी।
दोस्तों, आपका ये यूट्यूब चैनल हमेशा आपको ऐसी चीज़ों के लिए अवेयर करता रहेगा। हमारे साथ रहे, आपको और भी चीज़ें हमेशा जानकारी देते रहेंगे। जय गौ माता, जय गोपाल।